यदि आप भी बिहार बोर्ड से मैट्रिक या इंटर पास प्रोत्साहन राशि के लिए ऑनलाइन आवेदन कर दिए हैं तो वर्तमान में जो भी छात्र छात्राएं आपका फॉर्म वगैरह फाइनलाइज कर दिए तो आपका देखिए एप्लीकेशन पेमेंट स्टेटस में इस तरह लिखा हुआ आ रहा है। तो इसका क्या मायने है और जिनके भी विद्यार्थियों में इस तरह आ रहा है उनका कब तक पैसा आ जाएगा, पहला ये प्रश्न, इसका जवाब जानने का प्रयास करेंगे। दूसरा प्रश्न कि अगर मान लीजिए आपका अभी तक यहाँ पे कोई भी चीज़ वेरीफाइड नहीं हो रहा है तब इसका क्या सॉल्यूशन है, इसकी भी चर्चा करेंगे। और उसके साथ साथ कि बिहार में, पूरे बिहार की हम लोग बात करें जो अड़तीस जिला है उसमें कितने छात्र छात्राओं का मैट्रिक और इंटर में अभी तक पेमेंट आया है कि नहीं, पूरा मैं यहाँ पे डाटा आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इस स्थिति आपको क्लियर हो जाएगा कि क्या आप ही का पेमेंट वगैरह पेंडिंग है या किसी छात्र छात्रा का आ भी गया है खाते में। ठीक है, तो आइए आपके सभी प्रश्न का एक एक करके जवाब जानते हैं, ध्यान से देखिएगा अंत तक अगर आप भी मैट्रिक इंटर पास प्रोत्साहन राशि के लिए आवेदन किए हैं तो। सबसे पहला प्रश्न, अगर जिनका अभी तक यहाँ पे वेरीफाइड नहीं दिखा रहा है, देखिए दो जगह आपका रिजेक्टेड दिखाएगा, एक यहाँ पे जो अकाउंट देख रहे हैं, तो अगर मान लीजिए अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस में आपका रिजेक्ट दिखा रहा है तो पीएमएफएस के कारण आपका रिजेक्ट दिखा रहा होगा, तब आपको जाकर बैंक में सीडेड वगैरह कराना होगा और सीडेड कराने के तुरंत बाद यहाँ पे अकाउंट वेरीफाइड हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे अगर आपका कुछ भी वेरीफाइड नहीं शो कर रहा है, नेम या आधार कार्ड या डेट ऑफ बर्थ या मार्क्स आधार कार्ड, तो समझिए आपका जो मार्कशीट पे नाम है और उसके साथ साथ जो आपके आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ, नाम, फादर्स नेम, मदर्स नेम है वो सेम नहीं होगा, तब यहाँ पे कुछ भी आपका रिजेक्ट होगा। या मार्कशीट पे जो नाम होगा वो और आप यहाँ पे फॉर्म करते समय दूसरा नाम भर दिए होंगे, तब आपका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट होगा। तो इसका क्या सॉल्यूशन है कि आपको एक बार डाटा अपना आधार कार्ड से मार्कशीट से मिला लेना है, अगर सभी चीज सही होगा तो चलिए अच्छी बात है, यहाँ पे वेरीफाइड हो जाएगा। अगर नहीं सही है तो आपको वहां पे आधार कार्ड अपना सुधार कराना होगा अपने मार्कशीट के अकॉर्डिंग, जो जो स्पेलिंग आपके मार्कशीट में वही आधार कार्ड में होना चाहिए, सेम डेट ऑफ बर्थ। तो इस तो जिनका भी रिजेक्ट हो रहा है, मैंने दो कारण बता दिया, इसी दो कारण से रिजेक्ट होगा, अपना कारण पता करके आपको सुधार करा लेना है। अब चलिए अगला जो प्रश्न था कि जो भी विद्यार्थी फाइनलाइज कर दिए तो उनका देखिए एप्लीकेशन पेमेंट स्टेटस में इस तरह लिखा हुआ शो कर रहा होगा, अगर नहीं शो कर रहा होगा तो फिर से आप चेक कर लीजिएगा कि ऐसे अब आप में आ रहा होगा कि आपका एप्लीकेशन मान्य है, भुगतान की प्रक्रिया प्रारंभ होने की प्रतीक्षा करें। तो इसका मतलब क्या है, तो इसका अर्थ सिंपल सा है, बता रहा है कि आपका आपने जो एप्लीकेशन किया है, पहले आपने रजिस्ट्रेशन किया, आपका सभी चीज वेरीफाइड हो गया, आपने फॉर्म अपना फाइनलाइज कर दिया, तब आपको अब चिंता नहीं लेना, आप किसी भी कारण से आपका फॉर्म वगैरह रिजेक्ट नहीं होगा। आपका फॉर्म जो है डिपार्टमेंट में वेरिफिकेशन के लिए भेजा गया था, आपका हर एक चीज सही है, आपका एप्लीकेशन डिपार्टमेंट मतलब कि एक्सेप्ट कर लिया है। अब आपके खाते में पैसा तब आएगा जब भुगतान की प्रक्रिया की प्रारंभ होने की प्रतीक्षा करें। अर्थात कि अभी जो है सिर्फ रजिस्ट्रेशन वगैरह हो रहा है, फॉर्म फाइनलाइज वगैरह किया जा रहा है, अभी किसी के भी खाते में पैसा नहीं भेजा गया। जैसे ही भुगतान की प्रक्रिया मतलब कि खाते में पैसा भेजने की शुरुआत होगा, वैसे ही आपके खाते में पैसा आ जाएगा। अर्थात कि जिनका भी ऐसे अब लिखा हुआ रहा है उनको अब निश्चिंत हो जाना है, अब सीधे आपके खाते में पैसा आएगा। अब आपको फॉर्म वगैरह रिजेक्ट होने का समस्या या कुछ भी अब आपको करने की आवश्यकता नहीं है, आपका एप्लीकेशन मान्य हो चुका है, एक्सेप्ट कर लिया गया शिक्षा विभाग के पोर्टल पे। अब जैसे ही वो पैसा वगैरह पास होगा, आपके खाते में भेजने की प्रक्रिया प्रारंभ होगा, वैसे ही सबसे पहले आपके खाते में पैसा भेज दिया जाएगा। कैसे पता चलेगा? तो जैसे ही यहाँ पे पैसा आने की शुरुआत होगा तब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़िएगा तो यहाँ पे जो लिस्ट नंबर है यहाँ पे शो करेगा, ठीक है, कि आपका लिस्ट नंबर क्या है, यहाँ पे बैंक डिटेल वगैरह शो करेगा, तब समझिए अब आपके खाते में पैसा आने वाला आने वाला है कि यहाँ पे लिस्ट नंबर बताएगा किस लिस्ट नंबर में आपका नाम है, ठीक है। तो ऐसे जो शो कर रहा है तो मैंने दो प्रश्न आपका कवर कर लिया, एक तो रिजेक्ट हुआ है तो कैसे सुधार कराएंगे, दूसरा कि यहाँ पे अगर इस तरह शो कर रहा है तो इसके क्या मायने हैं। अब अगला प्रश्न कि कब तक पैसा आ जाएगा, तो इसको समझने के लिए आपको यह समझना होगा कि क्या बिहार में किसी भी छात्र छात्रा का पैसा आया है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिएगा, मैं पूरा डाटा आपके सामने रख रहा हूं। यहाँ पे मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2024 अर्थात विद्यार्थी मैट्रिक की बोर्ड एग्जाम 2024 में पास किए हैं और प्रोत्साहन राशि के लिए आवेदन कर दिए, उनका पूरा यहाँ पे डाटा है। अब यहाँ पे ध्यान से देखेंगे आपको दिखाई दे रहा होगा टोटल यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है, अड़तीस डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे लिस्ट है। यहाँ पे आपको बता रहा है कि कितने विद्यार्थी टोटल स्टूडेंट है, कितने का रजिस्ट्रेशन हुआ है, कितना का पीएमएफएस एक्सेप्ट हुआ है, यहाँ पे पूरा जानकारी है। अगर आप फॉर्म फाइनलाइज किए हैं तो कित, किस जिला में कितने का फॉर्म फाइनलाइज हुआ यहाँ पे डिटेल है। अब यहाँ पे आइएगा सबसे अंतिम में, तो यहाँ पे देखिए टोटल पेमेंट यहाँ पे सेंट है, मतलब जो ये लास्ट वाला कॉलम में डाटा शो कर रहा है ये बता रहा है कि किस जिला में कितने विद्यार्थियों के खाते में पैसा भेज दिया गया है। और ये जो उससे भी लास्ट वाला ये बता रहा है कि किस जिला में कितने अभ्यर्थियों के खाते में पैसा आ गया है, अर्थात कि आपका पेमेंट डन हो चुका है, ठीक है। तो ये क्लियर है कि यहाँ पे जो ये डाटा है ये क्या बता रहा है कि कितने के खाते में शिक्षा विभाग पैसा भेजा है, ये बता रहा है कि कितने विद्यार्थी पेमेंट रिसीव कर चुके हैं। अब यहाँ पे देखिए मैट्रिक पास प्रोत्साहन राशि का मैं डाटा आपको दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं नीचे की तरफ बढ़ते आ रहा हूँ, यहाँ पे देखते रहिएगा, दोनों कॉलम पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे देख लीजिए पूरे दोनों कॉलम पे ध्यान देते आइएगा और यहाँ पे देखेंगे तो पूरा अड़तीस डिस्ट्रिक्ट का मैं आपने आपको डाटा दिखाया। यहाँ पे पूरा टोटल में देखिएगा तो यहाँ पे जीरो, अर्थात कि जीरो विद्यार्थियों का भी पैसा आया है और यहाँ जीरो विद्यार्थियों का भी पैसा भेजा गया है और जीरो विद्यार्थी मतलब किसी भी विद्यार्थी के खाते में अभी तक पैसा नहीं आया। अगर कोई भी आपसे बोला कि पैसा अगर आ गया तो आपको चिंता नहीं लेना कि आप ही का बकाया है, अभी भुगतान की प्रक्रिया ही शुरू नहीं किया गया है, मतलब अकाउंट में पैसा वगैरह नहीं भेजा जा रहा है अभी, क्योंकि उसी इसीलिए स्टेटस पे लिखा गया कि भुगतान की प्रक्रिया शुरू होने की प्रतीक्षा करें। इसी तरह मैं सेम आपको इंटर का डाटा आपके सामने रखूं तो यहाँ पे देखिएगा मुख्यमंत्री कन्या उत्थान इंटर पास प्रोत्साहन राशि का है। सेम यहाँ पे देखिए अंतिम में आइएगा तो टोटल पेमेंट सेंट और यहाँ पे कितने विद्यार्थी के खाता में रिसीव हो चुका है पेमेंट शो कर रहा है। मैं नीचे की तरफ करते आ रहा हूँ, यहाँ पे देखते आइएगा पूरा। चलिए टोटल मैं डाटा आपको दिखा रहा हूँ तो यहाँ पे भी अड़तीस जिला का इस तरह हो गया, यहाँ पे भी देखिए टोटल है जीरो, अर्थात कि अभी किसी के भी खाते में मैट्रिक और इंटर उत्तीर्ण छात्र छात्राओं का पैसा नहीं भेजा गया है। यहाँ पे आपने क्लियर देखा। अगर आप भी अपना फॉर्म वगैरह फाइनलाइज कर दिए, रजिस्ट्रेशन कर लिए, तो आपको सिर्फ अपना स्टेटस चेक करना है। तो स्टेटस चेक करने के लिए सिंपल सा आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करके गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम A r carrier point जो स्पेलिंग है देख रहे हैं, यही स्पेलिंग आपको सिंपल सा टाइप करना और सर्च करना है। आपके सामने सर्च रिजल्ट आएगा और इस तरह A R career point dot com website सबसे ऊपर शो होगा।
सिंपल सा आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, आपके सामने इस तरह वेबसाइट ओपन हो जाएगा। नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और यहाँ पे देखिए स्कॉलरशिप कैटेगरी मिल जाएगा। यहाँ पे है Bihar board matric pass protsahan rashi और इंटर पास प्रोत्साहन राशि का लिंक। तो जो भी आपका क्लास होगा उसी क्लास के हिसाब से यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। जैसे अगर मैट्रिक पास है तो मैट्रिक वाले पे आप क्लिक करेंगे। अगर आप इंटर उत्तीर्ण छात्र हैं तो यहाँ पे इंटर उत्तीर्ण प्रोत्साहन राशि पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। देखिए जैसे मैट्रिक पास पे क्लिक किया तो मैट्रिक पास प्रोत्साहन राशि की एक एक जानकारी है। नीचे की तरफ आना है आपको सिंपल सा और यहाँ पे देखिए व्यू एप्लीकेशन स्टेटस बना है, यहाँ पे क्लिक here है। सिंपल सा आपको ये तो काम आपको हमेशा करना है, व्यू एप्लीकेशन स्टेटस के सामने बने हुए क्लिक here पे आपको क्लिक कर देना है। उसी तरह का आप इंटर पास छात्र आए हैं तो आपके लिए यहाँ पे मैंने इंटर पास प्रोत्साहन राशि वाले पोस्ट पे क्लिक किया तो सेम काम आपको यहाँ पे नीचे की तरफ हर एक जानकारी पढ़ते आना है। और आपके लिए भी यहाँ पे देखिए बनाया है व्यू एप्लीकेशन स्टेटस, यहाँ पे क्लिक here, simple सा आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए आपको वही काम सेम काम, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, अगर आप मैट्रिक के परीक्षार्थी हैं तो मैट्रिक वाला रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप कीजिए और सर्च बटन पे क्लिक कीजिए। अगर आप इंटर के परीक्षार्थी हैं तो यहाँ पे इंटर वाला रजिस्ट्रेशन नंबर आपको टाइप करना है और यहाँ पे सर्च बटन पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपका करंट स्टेटस यहाँ पे शो कर देगा। यहाँ पे मैं दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे मैट्रिक पास एक छात्र का है। यहाँ पे देखिए इसका उसी तरह लिख रहा है कि आपका एप्लीकेशन मान्य है, मतलब आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो चुका है, आपको भुगतान की प्रक्रिया प्रारंभ होने की प्रतीक्षा करना था कि आपको वेट करना, जैसे ही पैसा वगैरह भेजे जाने की शुरुआत होगा आपके खाते में पैसा भेज दिया जाएगा। तो ऐसा अगर आपको स्टेटस चेक करना है और यहाँ पे रिजेक्ट हुआ है, यहाँ पे रिजेक्ट हुआ है तो कैसे सुधार कराएंगे, मैंने शुरू में ही बता दिया। तो उम्मीद कर रहा हूं वर्तमान में जो स्टेटस शो कर रहा है उस स्टेटस के क्या मायने है, उसका क्या मतलब है, आप इस वीडियो के माध्यम से समझें। किसी भी कारण से आपका अगर मान लीजिए रिजेक्ट हुआ है फॉर्म वगैरह तो कैसे आप सुधार कराएंगे वो भी मैं समझाने का प्रयास किया हूं। कितने छात्र छात्राओं का पूरे बिहार में पैसा आया ये भी मैंने आपको दिखा दिया लाइव प्रूफ। बाकी जानकारी A r carrier point search करके A R carrier point dot com website के स्कॉलरशिप कैटेगरी में डायरेक्ट मैट्रिक और इंटर का लिंक है, तो यहां से आकर बाकी जानकारी चेक कर लीजिए, अपना वेरीफाई कर लीजिए कि आपका भी पेमेंट स्टेटस वैसे शो कर रहा है कि नहीं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।